दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज आप लोगों को बताऊंगा minoxidil के बारे में कि Types of Minoxidil क्या है और minoxidil को कैसे इस्तेमाल में लिया जाता है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को minoxidil के बारे में कुछ बताना चाहता हूं। Minoxidil वह दवाई आप लोग कह सकते हैं जो कि बॉल्डनेस को का ट्रीटमेंट है। बॉल्डनेस का ट्रीटमेंट इन सेंस आप लोग ऐसे कह सकते हैं जो आप लोगों के शेड हेयर्स हैं यानी पतले बाल हैं, उनको ये दोबारा से लाइफ साइकिल के अकॉर्डिंग मोटा कर देता है और बालों को घना करने का काम करता है। तो कहने का मतलब है कि बहुत प्रकार के minoxidil आते हैं, जैसे कि ये वाला जो minoxidil है जिसको मैं शेक कर रहा हूं वो फोम की शेप में आएगा, यानी कि झाग की शेप में आप लोगों को मिलेगा और इस टाइप का फोम आप लोगों को मिलेगा। तो पंखा चल रहा है ऊपर और ये फोम जो है डाइल्यूट होने वाला है, आप लोगों को पता भी है। आ, ऐसा नहीं समझे कि मैं वेस्टेज कर रहा हूं, मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक्चुअली में आप लोग क्या गलतियां कर रहे हैं minoxidil को अप्लाई करने से पहले। मैं भी मानता हूं कि minoxidil से बाल वापस आते हैं, लेकिन क्या और कहां कब तक। ये बॉल्ड एरिया है जो पहले दिखाया था वो उसमें थोड़े पतले बाल हैं और यहां पर ज्यादा बाल हैं। आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा। ये आप लोगों की स्कैल्प है जहां पर पतले बाल हैं। अगर आप लोग minoxidil को ट्राई करते हैं, अप्लाई करते हैं यहां पर ऐसे, और आप लोगों को minoxidil एक एम तक अप्लाई करना होता है, एक एम एल, तो आप लोग आ, ये minoxidil आप लोगों को स्प्रे की फॉर्म में मिलेगा, फोम की शेप में मिलेगा और आप लोग जो है ड्रॉप की शेप में मिलेगा। एक यहां पर आप लोग अप्लाई करते हैं जहां पर पूरा बॉल्डनेस है और एक आप यहां पर अप्लाई करते हैं जहां पर बाल है। तो समझने की बात सिर्फ इतनी है कि minoxidil वहां तक तो आप लोगों का जाता ही है जहां पर आप लोगों के बाल हैं। अगर वहां पर चला जाता है minoxidil तो वहां पर आप लोगों का डेंड्रफ क्रिएट होने लग जाता है, वहां की जो स्कैल्प है वो सूखने लग जाती है। तो वहां के लिए minoxidil अप्लाई नहीं करना चाहिए जहां पर बाल है, या वहां पर minoxidil जाना भी नहीं चाहिए, वहां के स्कैल्प के लिए जाना नहीं चाहिए। अगर यहां पर आता है जहां पर कम बाल हैं, पतले बाल हैं, जहां पर आप लोगों को बाल जो है कि ग्रोथ वापस जो है दुगनी करनी है, तो आप लोग अप्लाई करें। लेकिन अगर आप लोग यहां पर अप्लाई करते हैं minoxidil को तो वो सही नहीं है, क्योंकि यहां की जो स्कैल्प है वो ड्राई हो जाएगी और वहां पर डेंड्रफ क्रिएट होने लग जाएगा। अब बात करते हैं इस स्कैल्प की जहां पर बॉल्डनेस है। तो दोस्तों, जहां पर बॉल्डनेस है आप लोगों को क्या पता कि यहां पर फॉलिकल्स है और आप लोग ट्राई करते हैं, तो ट्राई करने का मतलब है सात सौ रुपए, सात सौ या आठ सौ रुपए आप लोग minoxidil को अप्लाई करते हैं। सात सौ या आठ सौ रुपए का मतलब समझते हैं दोस्तों, सात बाल अगर सौ रुपए प्रति ग्राफ्ट के लगाए जाते हैं या पचास रुपए लगाते जाते हैं तो चौदह ग्राफ्ट आप लोगों के लगते हैं। तो आप लोग क्यों नहीं ट्रांसप्लांट की ओर जाते? वेस्टिंग मनी है। आप लोग तीस दिन तक ही minoxidil ट्राई करते हैं, उसके बाद में दोबारा से आप लोग लगाने होते हैं, क्योंकि इसको कंटिन्यू रखना होता है आप लोगों को साल भर तक। अगर आप लोग साल भर तक हजार रुपए लगाते हैं तो बारह हजार रुपए तो आप लोग वैसे ही दे चुके होते हैं minoxidil के, बाद में भी देने होते हैं, लेकिन आप लोगों को कम से कम इतना तो श्योरिटी हो जाती है कि आप लोगों के ट्रांसप्लांटेड जो हेयर हैं, जो डोनर एरिया से निकालकर ट्रांसप्लांटेड किए जाते हैं, वो बाल तो आएंगे ही। तो अगर आप लोगों को ये बॉल्ड स्किन ही दिखाई दे रही है और आप लोग इस पे minoxidil ट्राई कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं और बाल नहीं आ रहे हैं दोबारा, तो इसका मतलब ये है कि आप लोगों का जो फॉलिकल्स है वो वहां पर एक्टिव नहीं है और वो नहीं आ, निकलने वाला है। लेकिन अगर आप लोग ऐसी स्कैल्प पर ट्राई करते हैं तो बाल वापस आने के चांसेस होते हैं। तो पहले आप लोग ट्रांसप्लांटेड करवाइए बाल और उसके बाद में आप लोग एक हफ्ते यानी कि आप लोग दो महीने तक भी minoxidil ट्राई कर लेंगे तो आप लोगों के जो ट्रांसप्लांटेड हेयर हैं वो वापस आने लग जाएंगे। तो minoxidil से बाल आते हैं, लेकिन दोस्तों आप लोगों के समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि minoxidil कब ट्राई करना चाहिए। तो ट्रांसप्लांट करवाने की ज़रूरत है आप लोगों को, ऐसा नहीं है, क्योंकि जो दवाइयाँ बन रही हैं हेयर्स को लेकर उस पर रिसर्च ज़रूर चल रही है, वो बाद में आएगी, लेकिन आप लोगों का लुक पहले मैटर करता है। तो यही बातें हैं। तो मैं आप लोगों को, बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जो यूट्यूब पर हैं, आप लोगों को पता है, लेकिन मैं उनमें से सही जो डॉक्टर है वो ही आप लोगों को हमेशा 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 रिकमेंड करता आया हूं। और मेरा जो फेवरेट डॉक्टर है जिससे मैंने बात की है वो ये है। तो इनसे मिलिए, ये है डॉक्टर तेजेंद्र भट्टी जी, डार्लिंग बड्स के सीईओ, और इनको कांटेक्ट करने के लिए आप लोग ये नंबर डायल कर सकते हैं ट्रांसप्लांट के बारे में।